आज कल मीडिया से क्यों बच रहे हैं सलमान खान वजह जान लीजिए सलमान खान अपने कमिटमेंद के लिए जाने जाते हैं सलमान एक बार किसी से कमिटमेंद कर देते हैं तो फिर वो खुद की भी नहीं सुनते हैं लेकिन हाल ही में उन्होंने एन वक्त पर अपना कमिटमेंट तोड़ दिया था सलमान ने मुंबई में हुए एक अमेरिकन डिजाइनर के ब्रांड लॉंच में आने का बादा किया था लेकिन सलमान बहां पहुंचे नहीं दरसल उस इवेन के बाद सलमान को मीडिया से रूबा रूब ही होना था उस इवेन्ट में मौझूद कई जर्नलिस्ट सलमान से कई सुलगते हुए सवाल पूछने वाले था सलमान से पूछा जाना था कि पुल्वामा अटैक के बाद पाकिस्तान को लेकर नरम रुख दिखाने वाले सिद्धू के उपर आपका क्या स्टैंड है सलमान से ये भी सवाल होना था कि चुँकि वो कपल शर्मा के शो के प्रोडूसर है तो क्या सिद्धू को शो से हटाने का फैसला आपका है वहां मौजूद मीडिया की तरफ से सलमान से ये भी सवाल होने वाला था कि क्या वो अब सिद्धू के बायान को सपोर्ट करने वाले कपिल शर्मा के खिलाप भी एक्शन लेंगे पुलवामा अटैक के बाद बॉलेवुड ने पूरी तरह से पाकिस्तानी कलाकारों को बैन कर दिया है लेकिन इसके उपर भी अब तक सलमान का कोई ओफीशियल स्टैंड नहीं आया है हाला कि दो साल पहले जबूरी अटैक के बाद इंडिया में मौजूद पाकिस्तानी कलाकारों को वापस भेजने की मांग उठी थी तो सलमान ने इस बात का विरोड किया था सलमान की फिल्म भारत में पाकिस्तानी सिंगर्स गा रहे है या नहीं इस पर भी सवाल उठना था खबर है कि सलमान इन सब सवालों से बचना चाहते थे इसलिए उन्होंने उस सिवेंट को इग्नोर किया